Hello friends, welcome to our YouTube channel study with smartness. आज के इस वीडियो में हम MPGK से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, रामायण कला संग्रहालय मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर है निवाड़ी। भारत के पहले रामायण कला संग्रहालय साकेत की स्थापना ओरछा में की गई है, जो कि निवाड़ी जिले के अंतर्गत आता है। इस संग्रहालय का लोकार्पण साल 2005 में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के पुराने विधानसभा भवन को किस नाम से जाना जाता है? इसका राइट आंसर है मिंटो हॉल विधानसभा भवन। 1 नवंबर 1956 को जब मध्य प्रदेश अस्तित्व में आया था, तब मिंटो हॉल को पहला विधानसभा भवन बनाया गया था, जो कि 1996 तक रहा। इसके बाद नवीन विधानसभा भवन बनाया गया, जो राजीव गांधी विधानसभा भवन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में मंडी द्वीप औद्योगिक क्षेत्र कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर है रायसेन। मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में मंडी द्वीप औद्योगिक क्षेत्र स्थित है। यहाँ देश का प्रथम ऑप्टिकल फाइबर कारखाना स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरसीवीपी नरोन्हा प्रशासन अकादमी कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर है भोपाल। आरसीवीपी नरोन्हा प्रशासनिक अकादमी भोपाल में स्थित है। साल 2001 में मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्य सचिव की स्मृति में अकादमी को आरसीवीपी नरोन्हा प्रशासन व प्रबंधकीय अकादमी नाम दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश का पहला जैव आरक्षित मंडल कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर है पचमढ़ी। पचमढ़ी मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में स्थित है, जो कि मध्य प्रदेश के प्रमुख हिल स्टेशन के साथ अभ्यारण्य भी है। इसकी स्थापना साल 1977 में हुई थी। साल 2009 में यूनेस्को के द्वारा इसे मध्य प्रदेश का प्रथम जैव आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अभिलेख में सती प्रथा का उल्लेख मिलता है? इसका राइट आंसर है एरन अभिलेख। सागर जिले का एरन अपने पुरातात्विक महत्व के लिए जाना जाता है। 1510 ईस्वी के भानुगुप्त के इस अभिलेख से सती प्रथा के प्रचलन का उल्लेख मिलता है। ये अभिलेख भारत में सती प्रथा का प्राचीनतम साक्ष्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, थापटी नृत्य किसके द्वारा किया जाता है? इसका राइट आंसर है कोरकू। थापटी नृत्य चैत्र और बैसाख के माह में होता है, जो कि खंडवा, बुरहानपुर और छिंदवाड़ा के कोरकू आदिवासियों के द्वारा किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कछवाहा वंशकालीन कंकन मठ मंदिर कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर है मुरैना। मुरैना जिले के सिहोनिया में स्थित कंकन मठ का मंदिर कछवाहा राजा कीर्ति राज ने अपनी रानी कंकनवती के कहने पर बनवाया था, जिसमें भगवान शिव की मूर्ति है। यह मंदिर पत्थरों से निर्मित है व खजुराहो शैली से बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था कितने स्तर की है? इसका राइट आंसर है तीन स्तरीय। मध्य प्रदेश में त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थानों की स्थापना की गई है, जिसके अंतर्गत ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत, विकासखंड स्तर पर जनपद पंचायत और जिला स्तर पर जिला पंचायत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के विभाजन के बाद मध्य प्रदेश में कितने जिले रह गए थे? इसका राइट आंसर है 45। जब मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ का विभाजन नहीं हुआ था तब कुल इकसठ जिले थे, किंतु साल 2000 में विभाजन के पश्चात 16 जिले छत्तीसगढ़ में चले गए और मध्य प्रदेश में 45 जिले शेष बचे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग की स्थापना कब की गई थी? इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ चौरानवे। मध्य प्रदेश में 15 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे में निर्वाचन आयोग का गठन किया गया था। राज्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है और मध्य प्रदेश के वर्तमान राज्य निर्वाचन आयुक्त बसंत प्रताप सिंह हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गम्मत नाट्य परंपरा मध्य प्रदेश के किस अंचल में प्रचलित है? इसका राइट आंसर है निमाड़। गम्मत निमाड़ी जनजीवन का सबसे बड़ा मनोरंजन का साधन है, जो कि व्यंग्य का जीवंत रूप है। समाज की आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक बुराइयों पर चोट देना गम्मत नाट्य का एक प्रमुख काम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला झंडा सत्याग्रह कहाँ हुआ था? इसका राइट आंसर है जबलपुर। मध्य प्रदेश में 1923 में राष्ट्रीय ध्वज की संप्रभुता व अस्मिता को लेकर जबलपुर में झंडा सत्याग्रह आरंभ हुआ था, जिसका निर्देशन श्री देवदास गांधी, रामगोपालाचार्य और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मालवा की गंगा किसे कहा जाता है? इसका राइट आंसर है शिप्रा। मालवा की गंगा उपनाम से प्रसिद्ध शिप्रा नदी का उद्गम इंदौर के काकरी बर्डी नामक पहाड़ी से होता है। उज्जैन व देवास में बहने वाली शिप्रा नदी मंदसौर में चंबल नदी में जाकर मिलती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्राम न्यायालय स्थापित करने वाला प्रथम राज्य कौन सा है? इसका राइट आंसर है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश ग्राम न्यायालय स्थापित करने वाला पहला राज्य है। इसे हर गांव में कम कीमत पर शीघ्र न्याय पहुंचाने के उद्देश्य से 2 अक्टूबर साल 2009 को मध्य प्रदेश में प्रारंभ किया गया था। पहला ग्राम न्यायालय भोपाल जिले के बैरसिया में स्थापित किया गया था। ये आज के हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। Thanks for watching Study with Smartness. Please like, share and subscribe.